सब्सक्राइब कीज़े को कुख विदिस्मृती चैनल को यह बिलकुल फ्री है और बेल बिटन पर क्लिक कीज़े मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर आज पर बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर ले और अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है दोस्तो तो इसको लाइक और शेर पढ़ना ना मुले तो चलिए बनाना शुरू करते हैं छिन union प्रिक्प्रिक्वे के मौट्येश था रहें हैं दोस्तो आज भुमस्तों तएम के रख के पकोड़ tree ऑंनाने चाहरे वह हम चाहले हम बनाने वाले इस यह दशुरू आटे के संट हे अगर पहले वी मैरे आपकए बनाहंआ था खे प्रिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं लेकिन कई लोग कुटू का अठा नहीं खाते हैं और इसका स्वाद पसंद नहीं करते हैं तो लोग दूसरे आठे से भी बना सकते हैं तो इसके लिए हम ने यहां पर लिया है अबले आलो पकोड़े में दो तरह से बनाएंगे आठे को मिक्सी में डालके पीस ले और जान ले आठे को ताकि मोटे मोटे दाने नाएं चावल का अठा डालने से पकोड़े बहुत ही करारे मनेगे इसके अलावा हम यहां पर लेंगे वरत वाला नमक, सेधा नमक लिया है मैंने थोड़ा सा काली मिर्च पाओडर, थोड़ बैटर बना लेते हैं, तो बैटर बनाने के लिए सबसे पहले हमें आए बाव ले लेंगे, और इसमें में डालूगी सिंगहाड़े का अर्टा, और समाक के चावल का अर्टा, दोनों को मिक्स कर लें पहले अच्छे से, अब हम डालेंगे स्वात के हिसाब से नमक, चौथा ही मिलाएंगे पहले, और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी, तो पहले हम बैटर थोड़ा सा गाढ़ा बनाएंगे, ताकि कोई गुठलिया न रहे, अब जादा पानी डाल देंगे, तो फिर आपको गुठलियां खतम करने में दिक्कत आएगी, तो पहले इस तो अभी हम बैटर को इस तरह की कंसिस्टेंसी का बना लिया है हमने, और बाद में भी जरूरत होगी तो हम पानी डाल के एड़ेस्ट कर सकते हैं, इसको हम एक साइड पर रख देंगे करीब 10 मिनट के लिए फूलने के लिए, तब तक हमारा तेल गरम हो जाएगा, तो पां तो बस अब हम इस बैटर में एक एक पकोड़े को डिप करते जाएंगे, तो दोस्तों यह जो हमने स्लाइस करके आलू लिये हुए, इनको सिर्फ आपको इस तरह से डूबोते जाना है, और जैसे का आप नॉमली आलू के बनाते हैं, उस तरह से इनको आप डालते जाएंग तो जैसे एक अस्वाद आपको पसंद आए और बनाना असाल लगें, वैसे आप बना सकते हैं, और पकोड़े जो हैं, वो मीडियम गैस पर तलेंगे, ताकि वो अच्छे से अंदर तक आलू पक जाएंगे, और करारे हो जाएं, तो जब पकोड़े एक तरह से अच्छे से स गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, हमें इसी तरीके के चाहिए, तो आप हम इनको प्लेट पे निकाल लेंगे, तो आप हम इनको भी प्लेट में निकाल लेंगे, एक साइट पर करके सारा एक स्टाओल हटा दें, और पकोड़े साफ करने के लिए ग्रीन चटनी की रेसिपी तो देखिए दोस्तों हमारे आलो और सिंगाडे के आटे की कुरकुरे पकोड़े बनके तयार है, यह वो पकोड़े हैं जो मैंने अबले वी आलो को सरकल शेप में काटा था, ऐसे आप गोल काट सकते हैं, यह देखने में काफी सुन्दर लगते हैं, या फिर आप इस तरह जो रफली आप तोड़ कर भी बना सकते हैं, वो इस तरह के छोटे पीसिस में रेडी हो जाएंगे, आप आज की रेसेपी आपको पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो वीडियो के निचे का लाइक बटन हिट कर दीजिए और मेरे चनल को सब्सक्राइब करने, अगर आ झाल